Evaluation of chromatogram in TLC. Thin layer chromatography में आज जो चीज़ हमने डिस्कस करनी है है इवेल्युएशन ऑफ chromatogram. अब सबसे पहली बात, chromatogram होता क्या है, किस तरह बनता है। आपने थिन लेयर क्रोमेटोग्राफिक प्लेट लेनी है, जिसको हम TLC प्लेट का नाम दे रहे होते हैं। यहाँ पे सबसे पहले एक लेड पेंसिल से निशान लगाना होता है, यहाँ पे सैंपल को प्लेस कर देना है। इसके बाद आपने एक बीकर लेना है, बीकर के अंदर आपने मोबाइल फेज़ को पुट करना होता था। तो ये मेरे पास मोबाइल फेज़ इसके अंदर आ गई। अब मोबाइल फेज़ को पुट करने के बाद ये वाली जो TLC प्लेट है इसको उठा के इसके अंदर इस 45 डिग्री के एंगल पे यहाँ पर रख देना है। यहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ सॉल्वेंट मूव करेगा, मोबाइल फेज़ मूव करेगी, ये जो आपका मिक्सचर है ये सारे के सारे सेपरेट हो जाएगा। जिसके बाद हमारे पास कुछ ये वाली चीज़ बन रही होती है, ज़रा गौर कीजिएगा, ये हमारे पास chromatogram बन जाएगा। तो आपने इसको खुश्क करना है, खुश्क करने के बाद आपने इसकी इवेलुएशन करनी होती है। इवेलुएशन का मतलब क्या है कि आपको इस स्पॉट से कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन मिल रही होती है। सही है, देखो ये हमारे पास स्पॉट आ गए। अब यहाँ पे हमारे पास यहाँ तक सॉल्वेंट फ्रंट है, सही है। तो अब ये जो स्पॉट्स हमारे पास आए हैं इससे कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन मिल रही होती है, इसको नाम दे रहे होते हैं इवेलुएशन ऑफ chromatogram. तो इन स्पॉट से दो तरह की इंफॉर्मेशन मिल रही होती है। पहले नंबर पे हमारे पास होता है जी क्वालिटेटिव एनालिसिस और सेकंड नंबर पे क्वांटिटेटिव एनालिसिस होता है। तो इवेल्युएशन हमारे पास दो तरह की हो सकती है। There are two types of evaluation in TLC. TLC में thin layer chromatography, बेशक जो भी chromatography इवैल्यूएशन दो ही तरह की होगी, या तो क्वालिटेटिव एनालिसिस होगा या फिर क्वांटिटेटिव एनालिसिस होगा। तो अगर मैं सबसे पहली बात करूं क्वालिटेटिव एनालिसिस की, हेडिंग दे दो क्वालिटेटिव एनालिसिस। अब क्वालिटेटिव एनालिसिस किस तरह होता है, ज़रा गौर कीजिएगा। क्वालिटेटिव एनालिसिस में हम कंपाउंड का नेम पता कर रहे होते हैं। क्वालिटेटिव एनालिसिस में हमारे पास जो मिक्सचर के ये स्पॉट्स आए हैं, जो कंपोनेंट्स हैं, इनका नाम पता कर रहे होते हैं, सही है। तो in qualitative analysis, in qualitative analysis, qualitative analysis name of the name of the components of mixture, components of mixture is determined, is determined. अब इसको डिटरमाइंड करने के लिए हम कौन सी चीज़ को यूज़ कर रहे होते हैं, जिस तरह का हमने पेपर chromatography में पढ़ा था कि अगर आप किसी भी चीज़ का क्वालिटेटिव एनालिसिस करना चाहते हैं तो आर एफ वैल्यू मालूम कर लो। सही, कौन सी चीज़, पेपर chromatography की बात करो, वहाँ पे हमने आर एफ वैल्यू को मालूम भी किया था। सही है, तो यहाँ पे भी सेम बात कहूँगा, the R F value, the R F value, जो आर एफ वैल्यू है गिव इंफॉर्मेशन, ये हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही होती है, information about the qualitative analysis, qualitative analysis, ये क्वालिटेटिव एनालिसिस के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही होती है। अब आर एफ वैल्यू है क्या, ये असल में रेशियो है दो चीज़ों के दरमियान में। ये भी याद रखिए, हमारे पास जो आर एफ वैल्यू है, आर एफ वैल्यू को निकालने के लिए आपने दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। पहले नंबर पे आपका सॉल्वेंट नीचे से, ये बेस लाइन से यहाँ तक कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है, इसको रखोगे नीचे, distance travelled by, travelled by solvent या मोबाइल फेज भी कह सकते हैं, solvent from base line, from base line, base line से सॉल्वेंट ने कितना फासला तय किया है, इसको आपने रखना है नीचे। इसके बाद आपका जो कंपोनेंट ऑफ मिक्सचर है, ये वाली चीज़, इसने बेस लाइन से कितना फासला तय किया है, इसको ऊपर रखोगे, distance travelled by, distance travelled by, travelled by solute, solute from base line, from base line, base line से आपके सल्यूट ने या एनालाइट ने या कंपोनेंट ऑफ मिक्सचर ने कितना फासला तय किया है, इसको ऊपर रखो, सॉल्वेंट ने कितना तय किया है नीचे रखो, आर एफ वैल्यू मालूम करो। इस आर एफ वैल्यू से आप पता लगा सकते हो कि आया ये वाला कंपोनेंट कौन सा है, क्योंकि हर एक कंपाउंड की आर एफ वैल्यू डिफरेंट होती है। ये एक चीज़ सिंपल सी याद रखिएगा। तो ये था जी हमारे पास क्वालिटेटिव एनालिसिस। इसके बाद अगर मैं बात करूँ क्वांटिटेटिव एनालिसिस की, इवेल्युएशन ऑफ chromatogram में नेक्स्ट जो चीज़ आ जाएगी वो है क्वांटिटेटिव एनालिसिस। क्वांटिटेटिव एनालिसिस। अब क्वांटिटेटिव एनालिसिस में क्या करते हैं कि आप ये जो स्पॉट देखो, ये हमारे पास chromatogram आया, ये हमारे पास क्या है, chromatogram है, यहाँ पे हमारे पास सॉल्वेंट फ्रंट है, लाइन लगी हुई, यहाँ पे ये मिक्सचर आ गया, ये वाला मिक्सचर है। अब आप करते क्या हो, अब ये वाला जो मिक्सचर है, मिक्सचर का कंपोनेंट कितनी मिकदार में मौजूद है, क्वांटिटी, क्वांटिटी, इसकी क्वांटिटी कितनी है इस चीज़ को मालूम करने के लिए क्वांटिटेटिव एनालिसिस है। The amount of component of mixture is determined by using various method. ये हमारे पास डायरेक्ट मेथड भी होते हैं, कुछ इनडायरेक्ट मेथड होते हैं, वो हम देख लेंगे। सही है। तो the amount of, the amount of sample components, जो सैंपल के कंपोनेंट्स हैं उनकी जो अमाउंट मालूम कर रहे होते हैं इसको हम कह सकते हैं is called, is called quantitative analysis. ये इसको क्वांटिटेटिव एनालिसिस के ज़रिए से मालूम किया जाता है, क्वांटिटेटिव एनालिसिस के ज़रिए से मालूम कर रहे होते हैं। सही है। तो क्वांटिटेटिव एनालिसिस की बात करें तो दो तरीक़ेकार होते हैं क्वांटिटेटिव एनालिसिस के। एक होता है जी डायरेक्ट मेथड और दूसरा है हमारे पास इनडायरेक्ट मेथड। अगर मैं इसके टाइप्स की बात करूं तो क्वांटिटेटिव एनालिसिस दो तरह के होते हैं। सही, एक हमारे पास डायरेक्ट मेथड, डायरेक्ट मेथड और एक हमारे पास है इनडायरेक्ट मेथड, इनडायरेक्ट मेथड। अगर मैं बात करूं डायरेक्ट मेथड की, डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड में क्या फ़र्क है ज़रा गौर कीजिएगा। हमारे पास डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मेथड में सिंपल सा ये फ़र्क है कि डायरेक्ट मेथड में आपका स्पॉट यहाँ से हम उतारते नहीं हैं, डायरेक्टली इसका, अ, कितनी मिकदार मौजूद है इसको मालूम कर रहे होते हैं, इसलिए हम इसको एक नाम दे रहे होते हैं डायरेक्ट मेथड का। इनडायरेक्ट मेथड में आप यहाँ से कोई चाकू वगैरह लेते हैं और इस स्पॉट को जो यहाँ पे लगा हुआ है इसको कुरेद के उतार लेते हैं, उतारने के बाद फिर जाके पता लगता है कि कितनी मिकदार इसकी मौजूद है, इसको हम नाम दे रहे होते हैं इनडायरेक्ट मेथड का। सही है, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट। अभी सिर्फ यही याद रखिए, इवेल्युएशन ऑफ chromatogram में बेसिकली हम दो चीज़ों को मालूम कर रहे होते हैं, एक होता है क्वालिटेटिव एनालिसिस और इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो चीज़ आती है क्वांटिटेटिव एनालिसिस। अब इसमें जो दो मेथड हमने यहाँ पे लिखे हैं, एक है डायरेक्ट मेथड, एक इनडायरेक्ट मेथड। इंशाअल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो है उसके अंदर हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। डायरेक्ट मेथड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। पास्ट पेपर में अगर देखा जाए डायरेक्ट मेथड के रेलिवेंट लॉन्ग क्वेश्चन भी आ चुका है। सो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डायरेक्ट मेथड को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा।